Hello friends, welcome back to my channel pregnancy care and advice. दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान अक्सर गर्भवती महिलाओं को इस बात को लेकर कंफ्यूजन रहता है कि जो लक्षण उन्हें अपनी प्रेगनेंसी में अपने अंदर नजर आ रहे हैं, क्या उनसे वो ये आइडिया लगा सकती हैं कि उनका गर्भस्थ शिशु लड़का है या लड़की है। क्योंकि अक्सर प्रेगनेंसी के दौरान जब भी कोई रिलेटिव्स या फिर फ्रेंड्स गर्भवती महिलाओं से मिलते हैं तो वो उन्हें देखकर ये जरूर कहते हैं कि तुम्हारा होने वाला शिशु लड़का है या एक लड़की है। और जो भी बातें रिलेटिव्स बड़े बुजुर्ग कहते हैं ये अपने तजुर्बे के आधार पर कहते हैं, क्योंकि वो अपनी प्रेगनेंसी को आपकी प्रेगनेंसी के साथ कंपेयर कर रहे होते हैं। तो इन बातों में कितनी सच्चाई है और वो कौन से लक्षण हैं जिनसे आप ये आइडिया लगा सकती हैं कि आपका गर्भस्थ शिशु लड़का है या लड़की है, ये सारी डिटेल आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रेगनेंसी के शुरुआत से, यानी कि फर्स्ट मंथ से। तो फर्स्ट मंथ के दौरान गर्भवती महिलाओं के शरीर में बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं दिखाई देते हैं। जब किसी भी महिला के पीरियड्स मिस होते हैं तो उसके बाद वो घर पर ही प्रेगनेंसी टेस्ट करती हैं और अगर वो पॉजिटिव आता है तो इससे वो ये आइडिया लगाती हैं कि वो गर्भवती हैं। इसलिए प्रेगनेंसी के फर्स्ट मंथ में ये कहना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है कि आपको जो चेंजेस अपने अंदर नजर आ रहे हैं उनसे आप कैसे आइडिया लगाएंगे कि गर्भस्थ जो लड़का है या लड़की है, क्योंकि शुरुआती दौर में बहुत ज्यादा बदलाव गर्भवती महिलाओं को अपने अंदर नजर नहीं आते हैं। लेकिन बात करें प्रेगनेंसी के दूसरे महीने की, तो दूसरे महीने में गर्भवती महिलाओं के शरीर में थोड़े बहुत चेंजेस नजर आने लगते हैं, जैसे कि सेकेंड मंथ में उन्हें मॉर्निंग सिकनेस, जी मचलाना या उल्टी की समस्याएं काफी ज्यादा होती हैं। तो कहा जाता है कि अगर प्रेगनेंसी की शुरुआत में आपको बहुत ज्यादा मॉर्निंग सिकनेस हो रही है, वॉमिटिंग आपको बहुत ज्यादा हो रही है, तो ऐसे में गर्भस्थ शिशु एक लड़की होती है। वहीं अगर शुरुआत में आपको मॉर्निंग सिकनेस या फिर वॉमिटिंग की समस्या नहीं है, लेकिन इवनिंग में आपको ये समस्या ज्यादा हो रही है और थ्रू आउट ये समस्या चलती रहती है, तो ऐसे में गर्भस्थ शिशु एक लड़का होता है। दूसरा लक्षण है गर्भवती महिलाओं के ब्रेस्ट को देखकर। प्रेगनेंसी के दौरान ब्रेस्ट में चेंजेस होना स्वाभाविक है, क्योंकि मिल्क डक्ट अब मिल्क प्रोड्यूस करने के लिए तैयार हो रही होती है। ऐसे में बड़े बुजुर्गों का मानना है कि अगर आपका राइट ब्रेस्ट लेफ्ट के कंपेयर साइज में बड़ा है, इसमें दर्द होता है और टेंडरनेस बनी हुई है, तो ऐसे में गर्भस्थ शिशु एक लड़का होता है। वहीं अगर लेफ्ट ब्रेस्ट राइट के कंपेयर बड़ा है और उसमें टेंडरनेस या स्वेलिंग नजर आ रही है, तो ऐसे में गर्भस्थ शिशु एक लड़की होती है। तीसरा लक्षण है मूड स्विंग्स। अक्सर प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं को मूड स्विंग्स की समस्या से गुजरना पड़ता है, जो कि काफी आम है। लेकिन अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपको बहुत ज्यादा मूड स्विंग्स हो रहे हैं, हर छोटी छोटी बात पे आप चिड़चिड़ी हो जाती हैं, रोने लगती हैं, चिल्लाने लगती हैं, तो ऐसे में गर्भस्थ शिशु एक लड़का माना जाता है। वहीं अगर मूड स्विंग्स आपको बहुत ज्यादा नहीं हो रहे हैं, आपका स्वभाव चिड़चिड़ा नहीं हो रहा है, तो ऐसे में गर्भस्थ शिशु एक लड़की मानी जाती है। चौथा लक्षण है बच्चे की मूवमेंट। प्रेगनेंसी के दौरान ज्यादातर गर्भवती महिलाओं को बच्चे की मूवमेंट प्रेगनेंसी के पांचवें या फिर छठवें महीने की शुरुआत से नजर आते हैं।
लेकिन कई बार कुछ गर्भवती महिलाएं ऐसी भी होती हैं जिन्हें बेबी की मूवमेंट या हलचल प्रेगनेंसी के तीसरे महीने से ही महसूस होने लगती है। तो अगर आपको बेबी की मूवमेंट जल्दी महसूस हो रही है, यानी कि तीसरे या चौथे महीने में महसूस होने लगी है, तो ऐसे में भी गर्भस्थ शिशु एक लड़का होता है। वहीं अगर बेबी की मूवमेंट लेट महसूस हो रही है, पांचवें या छठवें महीने में आपको महसूस हो रही है, तो ऐसे में गर्भस्थ शिशु एक लड़की होती है। पांचवा लक्षण है गर्भवती महिला को पीछे से देखकर। अक्सर आपने नोटिस किया होगा कि प्रेग्नेंट होने के बाद कुछ गर्भवती महिलाएं पीछे से मोटी दिखने लगती हैं, यानी कि उनका शेप पीछे की तरफ से चेंज हो जाता है, कमर की साइड से वो थोड़ा मोटी होने लगती हैं। वहीं कुछ महिलाएं ऐसी होती हैं जिनके कमर में कोई भी चेंजेस नजर नहीं आते हैं, यानी कि वो जैसी पहले दिखती थी अभी भी बिल्कुल वैसी ही दिखती है। तो अगर प्रेगनेंसी के दौरान आप पीछे की तरफ से मोटी हो गई हैं, कमर आपकी काफी मोटी हो रही है, कमर के आसपास मोटापा बढ़ रहा है, तो ऐसे में गर्भस्थ शिशु एक लड़का होता है। वहीं अगर पीछे से देखने में आपके अंदर कोई भी चेंजेस नजर नहीं आ रहे हैं, आप एज it is पहले की तरह नजर आ रही हैं, तो ऐसे में गर्भस्थ शिशु एक लड़की मानी जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर अपनी प्रेगनेंसी के दौरान आपको अपने अंदर ये पांच लक्षण नजर आ रहे हैं तो आप इनसे ये आइडिया लगा सकती हैं कि आपका गर्भस्थ शिशु एक लड़का है। हालांकि आपको बता दूं ये हंड्रेड परसेंट सही नहीं होते हैं, ये बातें हमारे बड़े बुजुर्गों के द्वारा बताई गई हैं, लेकिन कुछ हद तक ये सही भी हो सकती है। हालांकि आप gender prediction सिर्फ अल्ट्रासाउंड के द्वारा ही कर सकती हैं। तो वीडियो को आप अन्यथा ना लीजिएगा, ये मात्र आपकी जिज्ञासा को शांत करने के लिए बताई गई है। तो वीडियो को समाप्त करती हूँ, धन्यवाद।